चलिए दोस्तों, बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा there are two two five consisting of one rupees fifty paise and twenty five paise coin the ratio of their number in that order eight ratio five ratio three the number of one rupees coin is यानी वन रुपीज़ के जो कॉइन है वो आपको बताने हैं। तो चलिए आइए सॉल्व करते हैं। देखिए एग्जामिनर ने कहा जो रेशियो दे रखा है कॉइन्स का एट रुपये वाला दे एक रुपये वाला दे रखे हैं आपके आठ, पचास पैसे वाले दे रखे पाँच, और जो पच्चीस पैसे वाले दे रखे हैं वो आपके तीन दे रखे हैं। मुझे पता है कि जो रुपीज़ वाले कॉइन है वो एक रुपये में एक होगा और पचास पैसे वाले कॉइन जो होंगे वो एक रुपये में दो होंगे। अगर मैं इसे दो से डिवाइड कर दूँ और इस ती, तीन को अगर मैं चार से डिवाइड करूँ तो ये मेरे रुपीज़ में कन्वर्ट हो जाएँगे, क्योंकि एक रुपये में पचास पैसे वाले दो कॉइन होते हैं तो ये टोटल नंबर ऑफ़ पचास पैसे वाले कॉइन दे रखे हैं तो दो से डिवाइड करूँगा तो रुपये में चेंज आएँगे। ये तीन जो दे रखा है वो पच्चीस पैसे वाले कॉइन दे रखे हैं और एक रुपये में पच्चीस पैसे के चार कॉइन होते हैं तो ये टोटल नंबर ऑफ़ पच्चीस पैसे वाले कॉइन है। इसको अगर चार से डिवाइड करूँगा तो ये रुपये में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मैं क्या करूँगा, एलसीएम लूँगा। एलसीएम मेरे पास कितना आएगा आपके पास चार, क्या आएगा, चार आएगा मेरे पास में। तो इसको क्या करेंगे, चार बनाने के लिए इसको चार से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको भी चार से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे। तो इसका मतलब है बत्तीस बत्तीस रुपये और ये कितना हो जाएगा दस रुपये और ये कितना हो जाएगा आपका आपका तीन रुपये। अगर मैं इन तीनों को जोड़ूं तो जोड़ने पे मेरे पास जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी आपकी पैंतालीस। टोटल जो है मेरे पास में अब पैंतालीस रुपये हैं, बट है कितने मेरे पास में टू टू फाइव। तो अगर मैं इसको पाँच से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरे पास में ये पैंतालीस टू टू फाइव बन जाएगा। जिससे से मल्टीप्लाई किया उसी से आप एक रुपये वाले अमाउंट से मल्टीप्लाई कर दे टोटल नंबर ऑफ कॉइन आ जाएंगे, यानी पाँच दो दस, पाँच तीन पंद्रह सोलह, यानी कि एक सौ साठ। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा। एक बच्चा कह रहा है सर जी आपने जिसके अपोन में जो वैल्यू ली है वो कहाँ गायब होगी? बेटा अगर आप उस वैल्यू को लेके कर, लेके करेंगे करेंगे तो आपको फिर थोड़ा सा इसको यहाँ पर डिवाइड में लेके आना पड़ेगा। कैसे ज़रा देखिए, अगर इस तरह से नहीं करना इस तरह से करना चाहते हैं आप, जैसे कि देखिए ये था कितना आपका, ये थर्टी टू बाय में आपका फोर फोर और ये हो जाएगा आपका रेशियो में आपका कितना हो जाएगा दस बटे में आपका कितना फोर और ये कितना हो जाएगा आपका तीन बटे में आपका कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा। ये आपको वैल्यू दे रखी है, आपने एलसीएम लिया। तो अगर मैं इन सबको मैं ऐड करूँगा तो ऐड करने पे मेरे पास जो सम बनेगा वो कितना बन जाएगा आपका फोर्टी फाइव बनेगा आपका, और बाय में फोर बनेगा। तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, किसकी वैल्यू की क्या हो जाएगी आपकी, ये वैल्यू हो जाएगी आपकी टू टू फाइव एग्जामिनर ने मुझे दे रखा है। अब देखिए पैंतालीस, इसे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, पैंतालीस पाँच यानी बीस से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास में यही वैल्यू बनेगी। अब इस बीस से वैल्यू इसको नहीं मल्टी, इससे सॉरी क्या इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो भी आपका आंसर सेम आएगा, नहीं बत्तीस बटे में कितना चार इंटू में आपका बीस से मल्टीप्लाई किया तो ये क्या पाँच चौक बीस, तो ये कितना होगा आपका पाँच, ये कितना चार पंजे बीस, तो पाँच दूनी पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, यानी कि एक सौ साठ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। इस तरह से कर लीजिए, नहीं करना तो फिर एक्स से कर लेते एक बार ज़रा।
एक्स से कर लेते हैं। मान लेते हैं कि एक रुपये वाले मेरे पास जो कॉइन है वो एट एक्स है, प्लस में पचास पैसे वाले कॉइन कितने मेरे पास में आपका? आपका पाँच एक्स और दो से डिवाइड करूँगा तो ये रुपये में चेंज जाएगा, प्लस का। पच्चीस पैसे वाले कितने? तीन एक्स बाय में कितना हो जाएगा आपका? आपका ये चार हो जाएगा, बराबर इन का सम जो ये अभी रुपये में कन्वर्ट होगी तो कितना होगा? टू टू फाइव तो इसका जब एलसीएम लूँगा तो सेम वही आएगा आपका, आठ चौक बत्तीस, यानी थर्टी टू एक्स प्लस का पाँच दूनी दस एक्स प्लस का तीन एक्स अपोन में कितना आएगा? चार, बराबर में कितना हो जाएगा आपका? टू टू फाइव। इसको ऐड करेंगे तो कितना होगा? पैंतालीस बटे में चार एक्स बराबर में कितना हो जाएगा? टू टू फाइव। यानी एक्स की जो वैल्यू आएगी वो कितना आएगी? टू टू फाइव इंटू में फोर बाय में आपका फोर्टी फाइव। तो ठीक है, इससे इसको मल्टीप्लाई करें तो पैंतालीस पंजे पाँच, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास में? ट्वेंटी आ गई। अगर एक्स की वैल्यू ट्वेंटी है तो ये वैल्यू कितनी थी मेरे पास में पहले? आठ इंटू में आपका एक्स, यानी एट इंटू में एक्स, और एक्स की वैल्यू कितनी मेरे पास में आपका ट्वेंटी, तो ट्वेंटी से इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा? आठ दूनी सोलह, यानी एक सौ साठ। यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।